congress ज्वाइन कर रहे थे तो आपके दिमाग में ED, सीबीआई और इनकम टैक्स का ध्यान नहीं आया?
नहीं आया, आएगा भी तो it doesn't matter. देखिए, मेरे को बिल्कुल नहीं आया। जिंदगी में जीना काहे के लिए है? अगर, अगर इन बातों से डर के सच नहीं बोलना, जो, जो हिस्टोरिकल टास्क है, जो एक इंटेलेक्चुअल को निभाना चाहिए, जो एक नागरिक को निभाना चाहिए, मेरे को पिछले 70 साल में नागरिक से वोटर बना दिया गया है। I am a citizen, I have the spirit to have the right kind of things for me and for my, for my children. तो वो भावना अगर आएगी ना तो क्या, क्या कर लेंगे, पकड़ लेंगे, केस देशद्रोह का मुकदमा चला लेंगे। मैं 75 साल का हूं, तो 5-7 साल जिंदगी है, लग जाएगी, लग जाएगी। How does it matter?
लगाए हैं congress के।
प्रधानमंत्री होमवर्क करके आते नहीं हैं। इन्हीं की सरकार में 2015 में इसी मुद्दे पर एक आरटीआई हुई। वो आरटीआई मैं अभी आपको सर्कुलेट कर देता हूं। उसमें लिखा है this did not involve either acquiring और सीडिंग ऑफ टेरिटरी। इन्हीं की सरकार कह रही है कि ना कोई जमीन श्रीलंका को दी, ना उनसे कुछ लिया। इन्हें इतना समझ नहीं है कि अभी कुछ साल पहले इन्होंने बांग्लादेश के साथ इसी मैत्री को आगे बढ़ाते हुए जो बांग्लादेश चाहता था वो किया। इन्हें इतना नहीं पता कि 2014 तक इस आइलैंड के आसपास फिशिंग राइट्स थे, 2014 के बाद वो फिशिंग राइट्स क्यों चले गए, इन्हें जवाब देना है। कटघरे में इन्होंने खुद अपने आप को खड़ा कर दिया। और बेचारे जयशंकर जी, अब उन तो मजबूरी है, उनको जवाब देना पड़ता है, उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ती है। जरा कोई जयशंकर जी से पलट के पूछ ले कि साहब आप तो चीन के एम्बेसडर रहे हुए हो, क्या हो रहा है, 4000 स्क्वायर किलोमीटर चीन ने कब्जा कर लिया, क्यों नहीं जवाब देते, क्या किया इन लोगों ने? बात चीन की हो रही है, चले गए श्रीलंका। न भूगोल की जानकारी, न इतिहास की जानकारी, न होमवर्क करते हैं, चले आते हैं साहब, कभी जो मुंह उठा के कुछ बोल देंगे और लोग मान जाएंगे। प्रधानमंत्री को शोभा नहीं देता इस तरह से हल्की बातें करना।
पड़ेगा।
आज बोल रहे हैं, अदालत में इनके अधिकारी खड़े होकर कितनी कोशिश की कि ये सूचना बाहर नहीं आए। अगर इतना ही पारदर्शिता के हिमायती हैं, इतनी बड़ी वकालत कर रहे हैं आज पारदर्शिता की, तो क्यों सुप्रीम कोर्ट की वजह से इसको बाहर आना पड़ा? खुद ही बाहर कर देते। इलेक्टोरल बॉन्ड्स गैर पारदर्शी हों, ये किसने निर्णय लिया था? इन्हीं की सरकार ने लिया था। अब जब पोल खुल रही है, शेल कंपनीज की पोल खुल रही है, किस कंपनी के यहां ED भेजी और फिर हफ्ता वसूली की, ये लिस्ट सामने आ रही है। अब चले हैं सफाइयां देने। प्रधानमंत्री की किसी भी बात पर अब देश का एक भी बच्चा भी अब यकीन नहीं करता। ये अफसोस की बात है, उन्हें खुद इस बात पे अफसोस होना चाहिए कि 10 साल में उन्होंने अपनी छवि के साथ क्या कर दिया कि आज देश का बच्चा बच्चा बोलता है कि प्रधानमंत्री जो बोल रहे हैं वो झूठ है।
जो देश की हालत है तो उसमें आप सब जानते हैं किस तरह जो धार्मिक ध्रुवीकरण है, उसका जो बोलबाला है, जैसे देश को बांटा जा रहा है, नफरत का माहौल पैदा किया जा रहा है, जिसमें दो स्लोगन जो जिसने सबसे मुझे प्रभावित किया वो था कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान, और दूसरा था डरो मत, जो देश में दहशत का डर का एक वातावरण पैदा किया था इस पर मौजूदा पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन ने, मौजूदा निजाम ने। जो देश सहमा हुआ देश था, सहमा हुआ विपक्ष था, आम लोग सहमे हुए थे, उसको जो नारा दिया डरो मत, it affected me really. और सच में लोगों ने डरना बंद कर दिया मौजूदा सत्ता से। तो ये दो बात, दो तीन बातें थी। तो व्हेन जब राहुल जी ने जब कॉल दिया, कन्या, I reach Kanyakumari, stayed there for two days. फिर मैंने पंजाब में ज्वाइन किया, देन मैं टू जम्मू कश्मीर में, वहाँ तीन दिन रहा मैं कश्मीर में। I from start to end I was emotionally, physically associated with Bharat Jodo Yatra and then Bharat Jodo Nyay Yatra again in in different forms. So ये सारा कुछ एक थोड़ा प्रसंग है। तो देखो, एक तो मैंने पहले बोला है कि जो रिलीजियस पोलराइजेशन है, जो समाज को बांटने वाली है, देश को तोड़ने वाली है, that has to be fought. और मैं कहता हूं कि this is a war which has to be fought and I am going to fight this war. Election, no election, MP, no MP, ticket, no ticket, that's not the question at all. It was never from my childhood till date. ना, ना ये आम आदमी पार्टी ज्वाइन करने के समय था और ना ये आज है। I want to make it clear to media people and to the Congress party also. I'm, Congress doesn't need me. I need Congress because I have something inside me which is burning every time कि देश किधर जा रहा है। मैं जब पैदा हुआ था, मैं किस हवा में पैदा हुआ था और आज जो हवा है वो कैसी हवा देश में चल रही है। This is what, this is what Gandhi is. This is what Dharamvir is. So ये माहौल है, रिलीजियस पोलराइजेशन का माहौल है, जो सेफरनाइजेशन किया जा रहा है, जो सोशल फैब्रिक है जो तोड़ा जा रहा है, उसको नष्ट किया जा रहा है, और जो धार्मिक ध्रुवीकरण है ये जितना बड़ा खतरा है, और इकोनॉमिक डिस्पैरिटी, जो आर्थिक विषमता है वो आसमान छू रही है। अब कोई किसी वक्त ना कि गरीब और अमीर का एक कोई प्रपोर्शन हुआ करती थी, इट इज डिसप्रपोर्शन हो, पता ही नहीं है कि अडानी के पास कितना पैसा चला गया है, पता ही नहीं कि हिंदुस्तान के 200 परिवारों के पास कितना पैसा है और बाकी 70-80% लोग किस हालत में जी रहे हैं। जो ये आर्थिक विषमता है और जितना बड़ा ये सवाल है, और जिसको अक्सर हम दो हमारे दो के साथ राहुल जी ने बड़ा टाइमली, और जब लोग, लोगों का ध्यान इस तरफ नहीं था, जो स्लोगन खड़ा किया था, तो वो it was a very indicative, very descriptive, descriptive slogan था। I was quite impressed with that also.